जिन लोगों का जन्मदिन 16 मार्च को है उन्हें हम सबकी तरब से जन्मदिन की हारदिक्षुप कामनाएं आने वाले वर्ष में आपके करियर में बदलाव और सुधार होगा धन और संपत्ति से संबंधित लाब के योग बन रहे हैं स्वास्थ आपका कुल मिलाकर ठीक रहेगा लेकिन इस साल विवाह और संतान के मामलों में अभी भी विलंब होता हुआ दिख रहा है क्या करना चाहिए पूरे साल भर भगवान गणेश के मंतर का अगर आप जब करें ओम गंगन पते ये नमहा तो वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा बहुत सारी स्तुतियां इस तोत्र संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं और संस्कृत थोड़ी सी कठिन भाषा है हो सकता है कि आपको समझ में ना आती हो संस्कृत में लिखी गई स्तुतियां पढ़ने पर एक विशेश प्रभाव पैदा करती है लेकिन अगर आप संस्कृत में ना पढ़ पाएं तो हिंदी अनुवाद भी इसका कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं सिर्फ ये ध्यान दखिए कि जो अनुवाद है संस्कृत के श्लोक का या संस्कृत के स्तोत्र का वो अनुवाद सही होना चाहिए अगर सही अनुवाद संस्कृत स्तोत्र का है, वो अनुवाद आप भाव के साथ पढ़ें तो आपको लाब होगा आप किसी मुकदमे में लंबे समय से फसे हुए हैं उससे मुक्ती पाना चाहते हैं प्रियास भी कर रहे हैं चीजें भी ठीक हैं लेकिन मुक्ती नहीं मिल पा रही है मुकदमे से मुक्ती के लिए क्या करेंगे अगर अकारण मुकदमे में फस गए हैं और मुक्ती नहीं मिल पा रही है तो उत्तर दिशा की तरफ चेहरा करके नौर्थ साइड की तरफ चेहरा करके रोज शाम को साथ बार सेवन टाइम्स हनुमान चालिसा का पाठ करिए अगर आप ऐसा करते हैं तो ऐसा करने से जल्दी ही आपकी मुक्ती के रास्ते बन जाएंगे इसलिए बजरंग बली की विसिष्ट पूजा से साथ बार उनके सामने हनुमान चालिसा पढ़के प्राथना करिए लगभग तीन चार सपता तक ऐसा करिए आपको लाब होगा अगर किसी पुरुष के विवाह में बाधा आ रही है किसी पुरुष के विवाह होने में दिक्कत आ रही है तो शुक्रवार के दिन भगवान शिव का पंचामरित से अभिशेक करें हर शुक्रवार को शिवलिंग पर पंचामरित अर्पित करें जल अर्पित करें और शिव जी से शीग्र विवाह की प्राथना करें लगभग दो-तीन महीने ये उपाय करने से अगर आप पुरुष हैं विवाह में दिक्कत हैं तो वो दिक्कत दूर हो जाएगी आस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आस्टो तक आप और चिटकी में जड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से